नमस्कार दोस्तों, आज मैं dholera स्मार्ट सिटी में, समझ लीजिए dholera स्मार्ट सिटी जो है नरेंद्र मोदी जी का प्रोजेक्ट था। वहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट है लीगली प्रोजेक्ट है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे धोखाधड़ी वाली बात थी। लेकिन ये nexa ग्रुप जो है, nexa जो कंपनी है, ये ऐसा कर दिया है कि dholera स्मार्ट सिटी का धजिया उड़ा दिया, क्योंकि वहाँ जो लीगल वहाँ पे काम कर रहे हैं लोग, उनको भी परेशानी हो गया। क्योंकि देखिए, विश्वास इंसान को जब होता है कोई चीज का, और जब विश्वास टूट जाता है तो इंसान बिखर जाते हैं, और जो सोचते हैं कि ये चीज हम कर लें तो करते नहीं है, क्योंकि उनको क्या है, विश्वासघात हो जाता है, इसलिए नहीं करते हैं। तो nexa कंपनी जो है ऐसा Fraud कर दिया। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं जो चीज आप सोच सकते हैं कि जो हमारे देश का रक्षा करते हैं, जो हमारी रक्षा करते हैं, वो नहीं ठंडा देखते हैं नहीं गर्मी देखते हैं, उन लोगों के साथ में भी धोखा हो गया। धोखा कैसे हुआ? लोग बोलते हैं कि अपना ही अपने को मारता है, ये सत्य बात हो गया। क्योंकि जो राजस्थान के फौजी थे, वो तो वो फौजी अपने फौजी भाई को ही फंसा दिए, और कम से कम हमारे जो देश के रक्षा करने वाले, जो हमारे वीर हैं, जो दूसरे देशों से अपने जीवन जो है, जीवन दाव पे लगा देते हैं, उन लोगों को आज धोखाधड़ी में फंस गए और वो लोग बर्बाद हो चुके हैं। क्योंकि देखिए, जो रनिंग चलता है, जिसकी नौकरी रनिंग चलती है, जिसको आवक आता है तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, और जिसको आवक नहीं आता, जो रिटायरमेंट हो जाता है, तो वो तो जितना रखा रहता है उसी पे उसको गुजराना किया, किया करना पड़ता है उसको। तो इसलिए दोस्तों, हमारे फौजी भाई भी 200 से ऊपर, 200 से ऊपर लोग इसमें इन्वेस्ट किए, क्योंकि वो भी सोचे कि भाई हम तो रिटायर हो गए, अब कोई साधन नहीं है कमाने का, तो कम से कम ये पैसा लगाएंगे और पैसा भी उसमें से हमको कुछ मिल भी जाएगा और जमीन भी मिल जाएगा। क्योंकि झांसा जो है ना, अब देखिए फौजी जो होते हैं वो खुला दिल के रहते हैं, क्योंकि उनको एक ही बात सीख में आती है, उनको एक ही बात जहन में आती है कि हमको रक्षा करना है। अब उनको ये समझ में नहीं आता है कि हम धोखा करें, धोखा, धोखा का पार्ट तो उनको सिखाया नहीं जाता है। इसलिए हमारे फौजी भाई फंस गए, और जितने फौजी लोग हैं उन लोगों का पूरा टोटल कम से कम, कम से कम मैं बता रहा हूं 80-85 करोड़ से ऊपर उन लोगों का पैसा फंस गया।
और अभी उन लोगों को भी स्थिति, वो भी क्या किए कि अपने तो अपने डाले, अपने रिश्तेदारों के, अपने जो सगे में जो थे उन लोगों को भी डलवाए और इस तरीके से वो भी फंस गए। अब उनको तो चोरी करने का ढंग नहीं था, लेकिन अब चोर चोर कैसे चोरी करता है ये तो उनको मालूम नहीं था, इसलिए वो लोग फंस गए। लेकिन एक बात हम ये तो बोलेंगे, क्योंकि हमारे फौजी भाई जो हैं, आप लोग संतोष कीजिए इसलिए कि आप लोग हमारे देश का रक्षक हैं और आप लोगों के साथ में इंसाफ इंसाफी होने वाला है। क्योंकि ये ये जो बात जो है nexa ग्रुप का जो बात है, जो nexa Company है, ये जो है पूरे भारत में जो है तहलका मचा दिया है। क्योंकि ऐसा Fraud जो है, ऐसा Fraud कर दिया है लोग कि जो जो ये प्रोजेक्ट एक रोजगार के तौर में ये बैठ रहा था, ये जो ये जो dholera स्मार्ट सिटी है, लोगों को रोजगार के लिए ये सब बनाई जा रही थी, वहां पे Fraud हुआ है। तो ये तो समझ लीजिए कि कानून जो है इन लोगों को बख्शने वाली नहीं है। और जिन जिन लोगों लोगों का इसमें nexa में पैसा फंसा हुआ है, आप लोग यदि गुजरात में है, राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में है या यूपी में है, चाहे कहीं पे भी है, आप जरूर कानून का सहारा लीजिए और कानून आप लोगों का जरूर सहायता करेगी और इन लोगों को जो जो Fraud किए हैं उनको जरूर पकड़ेगी और आप लोगों का पैसा जरूर मिले, मिलेगा, ये मेरा विश्वास है। क्योंकि वहां पे बहुत सारी कंपनियां, बिल्डर लगे हुए हैं, क्योंकि dholera स्मार्ट सिटी का विकास करने के लिए, तो उनको भी परेशानी हो गई है। तो आप लोग विश्वास रखिए कि आप जो है कानून का सहारा लीजिए, कानून ही आपका सपोर्ट करेगा और कानून से आप लोगों का पैसा जरूर मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।